हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल आज मैं आपको खमन डुकला कैसे बनाते हैं वह बताने वाली हूं तो देखिए यह मैंने लिया है एक छोटा कप बेशन इतनी साइस का कप है इसमें मैं डालूँगी शक्कर यह मैंने दो चमच लिया है दो पिंच हल्दी एक पिंच डालूँगी मैं इसमें बेकिंग सोडा आधा चमच लिया है राई नमक स्वात के अनुसर लेंगे दो टेबल स्पून ओईल एक कटावा लिम्बू एक छोटा पैकेट यह इनो का है द तो मिर्ची कड़ी पत्ता थोड़ा सा धनिया तो चलिए बनाते हैं सबसे पहले मैंने एक एस पे एक फ्लैट ऐसा बरतन रख दिया जिसमें मैं ढोकले बनाने वाली हूं इसमें एक रिंग डालिया और एक ग्लास पानी डाला है और मैंने गैस ओन कर दिया जब तक हम बैट ग्रीस कर लेना है ओईल से अब यह थाली में इसमें डालेंगे ताकि हम पैटर इसमें एजिली डाल पाएं एक बॉल में डालेंगे हम यह बेसन इसमें डालेंगे हम एक पिंच बेकिंग सोडा थोड़ी सी हल्दी एक चम्मच शक्कर नम्मक स्वाधनुसा डालेंगे एक लिम्बू का रस और इसमें पानी डालेंगे जिस कबसे मैंने बेसन डाला था वही कबसे हम इसमें पानी डालेंगे पहले हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे इसमें इसका एक अच्छा सा घूल बना लेंगे प्लेन इसमें लम्स नहीं आने चाहिए यह देखिए आप इसकी कंसिस्टनसी देख सकते हो अब इसमें डाल देंगे यह इनो का पैकेज पूरा डाल देना है इसे अच्छे से मिक्स करके हम यह डालेंगे थाली में इनो डालने के बाद आटा थोड़ा फूलने लगता है अब इसमें पूरा बैटर हम डाल देंगे इसमें यह देखिए मैंने पूरा बैटर इस थाली में डाल दिया अब मैं इसे डखके 10 मिनिट के लिए डखके रख दूँगी चलिए अभी चेक कर लेते हैं ढोकला बना है कि नहीं गैस बन नहीं करना है पर हम इसमें चाकू डाल के देखेंगे नहीं चिपक रहा है तो मतलब ढोकला बन गया है यह देखिए मतलब ढोकला बन गया है दो मिनिट और रखेंगे हम तब तक हम इसका तड़का बना लेंगे यह पैन गरम करने रख दिया है पैन गरम हो चुका है इसमें डालेंगे दो चम्मच ओईल गरम हो गया है इसमें डालेंगे एक चम्मच राई अब इसमें डालेंगे दो खटी वुई मिल्ची थोड़ा तक हम अब इस तड़के में हम डालेंगे आदा कप पानी और इसमें मैंने एक चम्मच शक्कल डाल दी थी वह हम इसमें डालेंगे अब इसका ग्यास बन कर देंगे देखिए डोकला बन गया है अब हम इसमें चापू से कट्स डालेंगे अब इसके ओपर डालेंगे यह तड़के वाला पानी थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे पानी डाल दिया है मैंने इसमें तड़के के साथ अब मैं इसे एक प्लेट में निकालूंगे यह देखिए डोकला बन के रेडी है यह इस तरह से ऐसे डोकले बने हैं बहुती स्पॉंजी बने हैं बिल्कुल बाजार के जैसे लग रहे हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए और घर पे जरूर ट्राइब थैंक यू फोर वाचिए